यूजरे जब हम Pandas के अंदर कोई भी data load करता है तो हम statistical summary describe की command से देख रहे होता है और आपने एक सरकाद यह note किया होगा कि बोट describe की command सारे variables की हमें statistical summary नहीं देता सरफ numerical variables की देता है अगर हम सारे variables की statistical summary चाहते हैं तो हमने simply क्या करना है इसके अंदर describe के अंदर mention कर देना है कि include all और जब हम इसको हमारे पास यह जितने भी variables हमारे होंगे चाहे उसकी data type कोई सी भी हो वो हमें उसकी statistical summary प्रोवाइड करतेगा अगर आप categorical data की statistical summary चाहते हैं तो आपने simply include के अंदर वो एक mention कर देना है कि आपको किस type का किस data type की summary चाहिए मुझा आप mention कर देंगे जितने भी हमारे पास इस data के अंदर object type या object data type के होंगे जैसे हमारे पास sex, smoker, day और time यह चार ऐसे थे जो categorical data था और इसकी data type object mention थी वो यहांपर हम simple mention करेंगे और हमारे पास उसकी statistical summary आजएगी इसके साथ साथ आप एक से दो भी यहांपर mention कर सकते हैं अगर मैंने float mention करना है तो मुझे यह उसकी भी float और object इतने भी हमारे पास होंगे और सबकी statistical summary देतेगा इस तरह के से ना सिर्फ आप numerical की बलकि चितने भी आपके data set के अंदर variables हैं सबकी statistical summary देख सकते हैं